Good morning all dear student, good morning all dear student. आप सभी का स्वागत है Bharat Vandan Classes में। इस चैनल में क्लास फाइव के सभी चैप्टर्स के वीडियो अपलोड किए गए हैं। सभी चैप्टर्स को बहुत ही सरल तरीके से हिंदी में विस्तार पूर्वक समझाया गया है। यदि आप सभी ने वह वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जा कर के सारे वीडियोस को देख सकते हैं। ये वीडियो मैं बना रहा हूँ बना रहा हूँ आप सभी के आग्रह पर। बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया था कि Mud on the nose जो चैप्टर है, Mud on the nose, इसका क्वेश्चन आंसर करवा दीजिए। तो Mud on the nose इसको मैंने हिंदी में बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाया है। आप पहले उसका वीडियो देख लीजिएगा, मैं डिस-, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगा उस वीडियो का। उसमें मैंने हिंदी बहुत अच्छे तरीके से समझाया है और इस वीडियो में इसका हिंदी नहीं समझाऊंगा, सीधा क्वेश्चन आंसर आप सभी को कराता हूँ। तो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है why does the child love to play in the mud, कि बच्चा जो है कीचड़ में खेलना क्यों पसंद करता है। तो इसका आंसर होगा the child like the sound of mud thud thud thud, अर्थात बच्चे को जो मड का आवाज़ है, जो मिट्टी का या कीचड़ का जो आवाज़ है, जिसके आवाज़ को थर्ड थर्ड कहा गया है, वो आवाज़ उसे बहुत पसंद है। So he loves to play in the mud, इसलिए वह कीचड़ में खेलना पसंद करता है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के अपने नोटबुक में से लिख लेंगे और याद कर लेंगे और प्रयास करेंगे कि आप खुद से आंसर को लिख सकें। तो दूसरा क्वेश्चन है कि which season do you see mud mostly, कि किस ऋतु में आप सबसे अधिक कीचड़ को देखते हैं। तो हम सभी जानते हैं इसका आंसर, इसलिए इसका आंसर लिखे हैं we see mud in the rainy season mostly, कि हम लोग बरसात के दिन में कीचड़ सबसे अधिक देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है what did the boys, boys mother say, कि बच्चे की माँ ने क्या कहा। तो इसका आंसर होगा the boy's mother says don't play with mud, कि कीचड़ के साथ मत खेलो। बच्चे की माँ ने क्या कहा, लड़के की माँ ने क्या कहा कि कीचड़ के साथ मत खेलो। यहाँ बी सेक्शन में क्वेश्चन दिया हुआ है write down the new words which you learn in this poem, क्या आप इस कविता में जो नए शब्द सीखें उसको लिखिए। आप कुछ भी लिख सकते हैं, इसका आंसर कुछ भी हो सकता है। मैंने एक उदाहरण स्वरूप लिख दिया है इसे, I learn these words in this poem, कि मैंने इस कविता से इन शब्दों को सीखा, mud, thud, splash, matter, really, bother, care etcetera. आप इसके स्थान पर दूसरे वर्ड्स भी लिख सकते हैं जो आपको लगता होगा कि मैंने इस कविता से सीखा है। तो चलिए बढ़ते, बढ़ते हैं आगे। देखिए आगे दिया हुआ है एक पज़ल, जैसे है यहाँ पी ई एन, तो अगर पी के जगह पर हम लोग इसको एक्सचेंज कर दें, एच लिख दें, तो क्या हो जाएगा, एच ई एन, हैन, तो एक नया वर्ड बन जाएगा। ये आपके वर्ड गेम की तरह है जो आपके वर्ड स्टॉक को बढ़ाएगा ये। अगला है एक तो और पजल दिया हुआ है, इसे दिया है सी ए टी। तो पहला इंस्ट्रक्शन को पढ़िए। पहला है कि चेंज ए बाई ओ, ए को ओ के रूप में बदलना है, तो सी ए टी जहाँ है वहाँ सी के बाद ओ देंगे और टी, तो क्या हो जाएगा सी ओ टी, कॉट। दूसरा नंबर में क्या करना है, चेंज सी बाई डी, अब सी के जगह डी लिख देंगे तो हो जाएगा डी ओ टी, डॉट। फिर थर्ड में है कि चेंज टी बाई जी, कि टी को टी के जगह जी लिख देना है, तो यहाँ डी ओ तो है ही, टी के जगह जी लिख देंगे तो जी हो जाएगा D O G, dog, dog means कुत्ता। इस प्रकार एक छोटा सा चैप्टर था, इसका क्वेश्चन आंसर मैंने बताया। और मैं आपको फिर से याद करा देता हूँ कि मैंने झारखंड बोर्ड क्लास फाइव के सभी चैप्टर्स को कवर किया है, सभी चैप्टर को विस्तार से हिंदी समझाया और उसके क्वेश्चन आंसर को भी समझाया। आप सभी उसे देखिए। इसके अलावा क्लास नाइन, क्लास टेन, क्लास एट बहुत सारे वीडियो उसके अपलोड हैं और इसके अलावा इंग्लिश ग्रामर के बहुत सारे वीडियो हैं, सामान्य ज्ञान के वीडियो हैं। आप सभी उस वीडियो को देखिए। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप अन्य दोस्तों तक मेरे वीडियोस को पहुंचाइए। जय हिंद, धन्यवाद।